अगर ये पैसे लेके भाग गई तो? मैं होता तो यही करता।
पता है।
हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है आपके और हमारे चैनल Collection Tag में। आज हम बात करेंगे छह बड़ी फिल्मों के बारे में, जिसमें salman khan की फिल्म Antim, akshay kumar की फिल्म Sooryavanshi, साउथ के सुपरस्टार सूर्या की फिल्म Jay Bheem, आहान शेट्टी की फिल्म तड़प, करण देओल की फिल्म वेले और आयुष्मान खुराना की फिल्म Chandigarh Kare Aashiqui शामिल है। और आपको बताएंगे छह फिल्मों का अभी तक का टोटल Box Office Collection कितना रहा, कौन सी फिल्म ने मारी आज बॉक्स ऑफिस पर बाजी और कौन बना आज बॉक्स ऑफिस का सबसे बड़ा सुपरस्टार। तो दोस्तों यह सब जानने से पहले अगर आपने हमारे चैनल Collection Tag को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी सब्सक्राइब कर बेल आइकॉन प्रेस कर दे, जिससे आपको लेटेस्ट बॉक्स के Box Office Collection की रिपोर्ट मिलती रहेगी सबसे पहले। तो दोस्तों सबसे पहले बात कर लेते हैं साउथ के सुपरस्टार सूर्या की फिल्म Jay Bheem के बारे में। आपको बता दें Jay Bheem फिल्म को पब्लिक और क्रिटिक्स ने काफी ज्यादा पसंद किया और रियल स्टोरी पर बेस्ड होने की वजह से इस फिल्म को 4.5 स्टार रिव्यू दिया। वहीं फिल्म का बजट सिर्फ 10 करोड़ रुपए था, जो कि Jay Bheem फिल्म ने अपने पहले दिन बॉक्स ऑफिस पर रिलीज होते ही रिकवर कर लिया, क्योंकि फिल्म ने अपने पहले दिन बॉक्स ऑफिस पर 12 करोड़ 20 लाख रुपए से भी ज्यादा की ओपनिंग की। इसी के साथ इस फिल्म के दूसरे और तीसरे दिन के कलेक्शन में काफी अच्छी ग्रोथ देखने को मिली। वो फिल्म ने अपने दूसरे दिन 13 करोड़ 50 लाख रुपए कमाए, लेकिन फिल्म का तीसरे दिन का संडे का कलेक्शन काफी ज्यादा बढ़ा। वो फिल्म ने अपने तीसरे दिन संडे को 15 करोड़ 40 लाख रुपए से भी ज्यादा का कलेक्शन किया। लेकिन अगर फिल्म के अभी तक के टोटल कलेक्शन और पहले हफ्ते के कलेक्शन की बात करें तो यह फिल्म अपने पहले हफ्ते अपने बजट से लगभग 9 गुना ज्यादा कमाई करने में कामयाब रही। वो फिल्म ने अपने पहले हफ्ते 89 करोड़ 45 लाख रुपए कमाए, लेकिन इस फिल्म को ओटीटी प्लेटफॉर्म पर रिलीज हुए 42 दिन हो चुके हैं और रिपोर्ट्स के मुताबिक Jay Bheem फिल्म अपने 42वें दिन यानी आज 19 लाख रुपए के आसपास कमाई कर रही, जिससे फिल्म का 42 दिनों का टोटल ओटीटी कलेक्शन 214 करोड़ 53 लाख रुपए से ज्यादा रहेगा। लेकिन अब बात कर लेते हैं akshay kumar की इस साल की सबसे बड़ी फिल्म Sooryavanshi के बारे में। आपको बता दें Sooryavanshi फिल्म में आपको akshay kumar के साथ कैटरीना कैफ लीड रोल में दिखाई दी थी। वहीं इस फिल्म में आपको ajay devgan और रणवीर सिंह का भी काफी जबरदस्त कैमियो देखने को मिला था। वहीं फिल्म का बजट था 150 करोड़ रुपए, लेकिन काफी अच्छी स्टोरी होने की वजह से इस फिल्म को पब्लिक और क्रिटिक्स ने काफी ज्यादा पसंद किया। वो फिल्म को लगभग 4 स्टार रिव्यू दिया, जिस वजह से फिल्म का वर्ड ऑफ माउथ काफी अच्छा रहा। वो फिल्म ने अपने पहले दिन बॉक्स ऑफिस पर रिलीज होते ही 26 करोड़ 29 लाख रुपए से भी ज्यादा की ओपनिंग की। इसी के साथ फिल्म के दूसरे और तीसरे दिन के कलेक्शन में भी काफी अच्छी पकड़ देखने को मिली। वो फिल्म ने अपने दूसरे दिन 23 करोड़ 85 लाख रुपए कमाए, लेकिन फिल्म के तीसरे दिन फिल्म का कलेक्शन काफी ज्यादा बढ़ा। वो फिल्म ने अपने तीसरे दिन संडे को 26 करोड़ 94 लाख रुपए का जबरदस्त आंकड़ा पार किया। वहीं अगर फिल्म के पहले हफ्ते और अभी तक के टोटल कलेक्शन की बात करें तो यह फिल्म अपने पहले हफ्ते बॉक्स ऑफिस पर 100 करोड़ रुपए का आंकड़ा पार करने में कामयाब रही। वो फिल्म ने अपने पहले हफ्ते 120 करोड़ 29 लाख रुपए के आसपास कमाई की। इसी के साथ इस फिल्म को अभी तक बॉक्स ऑफिस पर रिलीज हुए 38 दिन हो चुके हैं और रिपोर्ट्स के मुताबिक Sooryavanshi फिल्म अपने 38वें दिन यानी आज 7 लाख रुपए के आसपास कमाई कर रही, जिससे फिल्म का अभी तक का टोटल Box Office Collection एक सौ करोड़ चालीस लाख रुपए हो जाएगा। लेकिन अब बात कर लेते हैं salman khan की फिल्म Antim के बारे में। आपको बता दें Antim फिल्म में आपको salman khan के साथ आयुष शर्मा लीड रोल में दिखाई दिए थे। वहीं इस फिल्म का बजट था चालीस करोड़ रुपए, लेकिन इस फिल्म को भी पब्लिक और क्रिटिक्स ने मिक्स रिव्यू दिया। लेकिन कई लोगों को यह फिल्म काफी ज्यादा पसंद आई और उन सभी लोगों ने इस फिल्म को फोर स्टार रिव्यू दिया, जिस वजह से माना जा रहा था फिल्म का कलेक्शन काफी जबरदस्त रहेगा। लेकिन आपको बता दें फिल्म ने अपने पहले दिन उम्मीद के मुताबिक काफी कम कमाई करते हुए पांच करोड़ तीन लाख रुपए कमाए। लेकिन इस फिल्म के दूसरे और तीसरे दिन के कलेक्शन में काफी अच्छी ग्रोथ देखी गई। वो फिल्म ने अपने दूसरे दिन छह करोड़ तीन लाख रुपए की ठीक ठाक कमाई की। इसी के साथ यह फिल्म अपने तीसरे दिन संडे को लगभग पच्चीस परसेंट से ज्यादा की ग्रोथ पाने में कामयाब रही। वो फिल्म ने अपने तीसरे दिन संडे को सात करोड़ पचपन लाख रुपए का धमाकेदार कलेक्शन किया। वहीं अगर फिल्म के पहले हफ्ते और अभी तक के टोटल कलेक्शन की बात करें तो Antim फिल्म ने अपने पहले हफ्ते काफी अच्छा प्रदर्शन करते हुए उनतीस करोड़ पैंतीस लाख रुपए का जबरदस्त कलेक्शन किया। वहीं फिल्म को अभी तक बॉक्स ऑफिस पर रिलीज हुए सत्रह दिन हो चुके हैं और ऊपर से के मुताबिक Antim फिल्म अपने सत्रहवें दिन यानी आज उनतीस लाख रुपए के आसपास कमाई कर रही, जिससे फिल्म का सत्रह दिनों का टोटल Box Office Collection उनचालीस करोड़ चालीस लाख रुपए हो जाएगा। ये लेकिन यह film world wide box office पर काफी बड़ा धमाका करने में कामयाब रहेगी, क्योंकि फिल्म का अभी तक का चौदह दिनों का टोटल वर्ल्ड वाइड कलेक्शन इकहत्तर करोड़ पचास लाख रुपए से भी ज्यादा रहा, जिस वजह से यह फिल्म लगभग अपने बजट से दो गुना ज्यादा कमाई करने में कामयाब रही। और अगर इस एपिसोड की चौथी फिल्म तड़प की बात करें तो तड़प फिल्म में आपको अहान शेट्टी के साथ तारा सुतारिया लीड रोल में दिखाई दी थी। वहीं इस फिल्म का बजट था बीस करोड़ रुपए, लेकिन इस फिल्म को भी पब्लिक और क्रिटिक्स ने काफी ज्यादा पसंद किया और लगभग थ्री स्टार रिव्यू दिया, जिस वजह से फिल्म का वर्ड ऑफ माउथ काफी अच्छा रहा। वो फिल्म ने अपने पहले दिन बॉक्स ऑफिस पर रिलीज होते ही चार करोड़ पांच लाख रुपए की जबरदस्त ओपनिंग की। इसी के साथ फिल्म के दूसरे और तीसरे दिन के कलेक्शन में भी काफी अच्छी पकड़ देखने को मिली। वो फिल्म ने अपने दूसरे दिन चार करोड़ बारह लाख रुपए कमाए, लेकिन फिल्म के तीसरे दिन संडे होने की वजह से फिल्म का कलेक्शन काफी ज्यादा बढ़ा। वो फिल्म ने अपने तीसरे दिन संडे को पांच करोड़ पैंतीस लाख रुपए का धमाकेदार आंकड़ा पार किया। वहीं अगर फिल्म के पहले हफ्ते और अभी तक के टोटल कलेक्शन की बात करें तो यह फिल्म अपने पहले हफ्ते बॉक्स ऑफिस पर अपने बजट को रिकवर करने में कामयाब रही। वो फिल्म ने अपने पहले हफ्ते इक्कीस करोड़ एक लाख रुपए कमाए, लेकिन इस फिल्म को अभी तक बॉक्स ऑफिस पर रिलीज हुए दस दिन हो चुके हैं। और रिपोर्ट्स के मुताबिक तड़प फिल्म अपने दसवें दिन यानी आज पिचासी लाख रुपए के आसपास कमाई कर रही, जिससे फिल्म का दस दिनों का टोटल Box Office Collection चौबीस करोड़ एक लाख रुपए हो जाएगा। लेकिन अब बात कर लेते हैं आयुष्मान खुराना की फिल्म Chandigarh Kare Aashiqui के बारे में। आपको बता दें इस फिल्म में आपको आयुष्मान खुराना के साथ वाणी कपूर लीड रोल में दिखाई दी थी। वहीं इस फिल्म का बजट था पैंतीस करोड़ रुपए, लेकिन इस फिल्म को भी पब्लिक और क्रिटिक्स ने काफी ज्यादा पसंद किया और एक नई लेवल की फिल्म होने की वजह से फिल्म को फोर स्टार रिव्यू दिया, जिस वजह से फिल्म का वर्ड ऑफ माउथ काफी अच्छा रहा। वो फिल्म ने अपने पहले दिन बॉक्स ऑफिस पर रिलीज होते ही तीन करोड़ पिचहत्तर लाख रुपए से भी ज्यादा की ओपनिंग की। इसी के साथ इस फिल्म के दूसरे और तीसरे दिन के कलेक्शन में काफी अच्छी ग्रोथ देखने को मिली। वो फिल्म ने अपने दूसरे दिन बॉक्स ऑफिस पर चार करोड़ दस लाख रुपए कमाए, लेकिन इस फिल्म का आज तीसरे दिन का कलेक्शन काफी ज्यादा बढ़ा है, क्योंकि फिल्म की ऑक्यूपेंसी में काफी अच्छी ग्रोथ देखने को मिली। और रिपोर्ट्स के मुताबिक यह फिल्म आज अपने तीसरे यानी संडे को चार करोड़ साठ लाख रुपए से भी ज्यादा की कमाई कर रही, जिससे Chandigarh Kare Aashiqui फिल्म का तीन दिनों का टोटल Box Office Collection बारह करोड़ पैंतालीस लाख रुपए हो जाएगा। और अगर इस फिल्म के साथ रिलीज हुई फिल्म वेले का कंपेयर करें तो वेले फिल्म में आपको सनी देओल के बेटे करण देओल लीड रोल में दिखाई दिए थे। वहीं वेले फिल्म का बजट था छब्बीस करोड़ रुपए, लेकिन इस फिल्म को भी पब्लिक और क्रिटिक्स ने काफी ज्यादा पसंद किया। और सनी देओल के बेटे होने की वजह से करण देओल की फिल्म वेले का वर्ड ऑफ माउथ भी काफी अच्छा रहा, क्योंकि फिल्म को पब्लिक और क्रिटिक्स ने 3.5 स्टार रिव्यू दिया, जिस वजह से यह फिल्म अपने पहले दिन बॉक्स ऑफिस पर रिलीज होते ही दो करोड़ बाईस लाख रुपए से भी ज्यादा की ओपनिंग करने में कामयाब रही। इसी के साथ इस फिल्म का दूसरे और तीसरे दिन का कलेक्शन भी काफी ज्यादा बढ़ा। वो फिल्म ने अपने दूसरे दिन बॉक्स ऑफिस पर सात करोड़ चालीस लाख रुपए से भी ज्यादा का कलेक्शन किया। लेकिन अगर फिल्म के तीसरे दिन यानी आज संडे के कलेक्शन की बात करें तो माना जा रहा है यह फिल्म अपने तीसरे दिन यानी आज संडे को काफी अच्छी ग्रोथ पाते हुए दो करोड़ नब्बे लाख रुपए के आसपास कमाई कर लेगी, जिससे वेले फिल्म का तीन दिनों का टोटल Box Office Collection सात करोड़ बावन लाख रुपए हो जाएगा, जिस वजह से वेले फिल्म भी बॉक्स ऑफिस पर जल्द ही अपने बजट को रिकवर करने में कामयाब रहेगी। और हो सकता है यह film life time box office पर चालीस से पचास करोड़ रुपए की भी कमाई कर ले। तो दोस्तों आज के Box Office Collection के मामले में तो आयुष्मान खुराना की फिल्म Chandigarh Kare Aashiqui बॉक्स ऑफिस पर बाजी मारती हुई नजर आ रही है। वहीं दूसरे नंबर पर रहेगी करण देओल की फिल्म वेले। लेकिन लाइफ टाइम कलेक्शन के मामले में साउथ के सुपरस्टार सूर्या की फिल्म Jay Bheem का कलेक्शन रहेगा ज्यादा, जिस वजह से लाइफ टाइम कलेक्शन के मामले में सूर्या बनेंगे सबसे बड़े सुपरस्टार और Jay Bheem फिल्म बनेगी इंडिया की सबसे बड़ी ब्लॉकबस्टर फिल्म। वहीं दूसरे नंबर पर रहेगी akshay kumar की फिल्म Sooryavanshi, तीसरे नंबर पर रहेगी salman khan की फिल्म Antim और चौथे नंबर पर रहेगी अहान शेट्टी की फिल्म तड़प। लेकिन अगर आपने इन छह फिल्मों को देखा है तो आपको इन छह फिल्मों में से कौन सी फिल्म सबसे ज्यादा पसंद आई और आप इन छह फिल्मों में से कौन सी फिल्म को कहोगे इस साल की दो हज़ार इक्कीस की सबसे बड़ी हिट, सुपर हिट, ब्लॉकबस्टर और फ्लॉप फिल्म? साउथ के सुपरस्टार सूर्या की फिल्म Jay Bheem को, akshay kumar की फिल्म Sooryavanshi को, salman khan की फिल्म Antim को, अहान शेट्टी की फिल्म तड़प को, करण करण देओल की फिल्म वेले को या फिर आयुष्मान खुराना की फिल्म Chandigarh Kare Aashiqui को। और आप इन सभी सुपरस्टार में से कौन से सुपरस्टार के सबसे बड़े फैन है? अहान शेट्टी के, करण देओल के, आयुष्मान खुराना के, salman khan के, आयुष शर्मा के, akshay kumar के या फिर साउथ के सुपरस्टार सूर्या की? आपकी राय हमें नीचे कमेंट कर जरूर जरूर बता। हमारे वीडियो पसंद आए तो हमारे इस वीडियो को लाइक करो और जाते जाते आपके और हमारे चैनल कलेक्शन टेक को भी सब्सक्राइब कर बेल आइकन प्रेस कर दे, जिससे आपको लेटेस्ट के Box Office Collection की रिपोर्ट मिलती रहेगी सबसे पहले ही।